हाई फेंट्स मानी मेंका 2307 में आपको बड़े दिल जोगत है आज हम बात करना में जूपीटर वागंस लिमिटेट शेयर के बारे में दोस्तों जिसका आप देख सकते हो कि एक अच्छा खासा आपको तेजी देखने को मिला है और बहुत टाइम से आप देखो के तो एक तो ट्रेट करता हुआ 93 के आजपास आपका ब्रेक आउट हुआ था तो 93 के रेंज से ब्रेक आउट हुआ था और यह स्टॉक ऐसा एक स्टॉक है जो वागं रेलोवे कोचेस और पैसेंजर कोच और आभी इभी इभी वेहिकल्स में एंट्री ले लिया है इस टॉक ने तो स शाथी साथ आपका वागंज वागंज बनाता है और अभी क्या है कि पहले 600 पर मांद बनाता था पर मांथ तो अभी बर के हो गया 700 पर मांद बना रहा है तो इसी वाज़े से स्टॉक में रेविन्यू बहुत ज्यादा इंक्रीज हो रहा है और स्टॉक आपका 46 का हुआ करत स्टॉक के लिए बहुत ज्यादा स्टॉक के लिए बहुत ज्यादा स्टॉक के लिए सपोट है इस इस रेंज से नीचे जा नहीं सकता क्योंकि एक कॉंटिनुवास आप्टेंड में है तो और एक पोजीशन बना के आप्टेंड में तो और साथी साथ वान थाट्य एट बहुत स्टॉक में और सबसे बड़ी बात के टू टूइंटी सिक्स परचेंट वान एर म बनाता है तो उसका डेविन्यू और इंडियान रेलवे से स्टॉक का बहुत ज़्यादा डिमेंड आ रहा है बहुत ही ज़्यादा ओडर मिल रहा है स्टॉक को और लाखो करोरों में और और साड़े माल को एक्जिक्यूट कर रहा है सही टाइम पर इसलिए स्टॉक में एक लगा अतार आप देखोगे तो एक अच्छा खासा आप ट्रेंड देखने को मिलेगा हाली में मैंने बताया था कि 250 स्टॉक के लिए आपका बहुत बड़ा टार्गेट हो सकता है और यह टार्गेट आपको डिसेंबर लास तक देखने को मिल जाएगा तो डिसेंबर लास तक अगर जिसका 6 मैना होल्डिंग है तो आपका जूपीटर वागन लिमिटेड शेयर को बाई कर सकता है तो अभी 155 में ट्रेट कर रहा है फिर भी आपका 100% मतलब यहां से भी आपका 100 पॉइंट उपर है बने रह सकते हो बहुत ही अच्छा चार्ट वाईज आपको बनाते हुए देखो हर दिन अपका प्रेक आउट नीव लेबल नीव हाई नीव हाई नीव हाई को बरता जा रहा और पुराणा हाई को लो बनाता हुआ जा रहा है तो ऐसे ही इस टॉक में आपका इंवेस्ट 07 थेंक्स पर वाचिंग